Hello everyone, welcome to Umang tutorial. दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे microsoft excel के बारे में shortcut की। तो सबसे पहले समझते हैं microsoft excel हम लोग खोल कैसे सकते हैं। तो देखिए, उसके लिए सिंपली यहाँ हम लोग जाते हैं सर्च बॉक्स में, यहाँ टाइप करते हैं excel, तो वहाँ आपका excel का ऐप खुल जाता है। या दूसरा तरीका है excel खोलने का, और एक तरीका रन कमांड हम लोग देते हैं, रन ऐप, और यहाँ हम लोग टाइप करते हैं क्या, excel. excel जैसी टाइप करके ओके करेंगे, आपका क्या कर देगा वो excel यहाँ पे खोल देगा, ठीक है। इस excel में हम लोग कुछ भी काम हम लोग अपना कर सकते हैं। तो ये हो गया बेसिक excel खोलने का। अब excel स्टार्ट करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, सिंपली एक ब्लैंक वर्कबुक लेते हैं, ब्लैंक से हम लोग काम स्टार्ट करेंगे। इसको थोड़ा सा मैं इसका जूम यू बढ़ा देता हूँ। तो देखिए excel में सबसे पहले जो पूछा जाता है कि excel कितना जूम तक जूम आउट आता है, तो ये याद रखिएगा 10%। यहाँ आप देख पा रहे होंगे ये कितना परसेंट है, 10% से लेके मैक्सिमम जो रहता है वो कितना रहता है, 400% तक। 400% में कुछ इस प्रकार से बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको 232 इतना में सफिशिएंट है, इस पैटर्न पे हम लोग काम करेंगे। देखिए अभी जो excel आ रहे हैं 2016 या उससे ऊपर, उसमें जो आपकी स्प्रेडशीट रहती है, स्प्रेडशीट अर्थात ये जो सेल रहते हैं, ये वाले क्या है, ये रो है और ये कॉलम है। आप देख पा रहे होंगे रो और कॉलम, ठीक है। तो ये रो और कॉलम से मिलके जो बना रहता है उसको कहा जाता है सेल। ये एक क्या है, एक सेल है। इस सेल का एड्रेस क्या होगा, बी टू, ठीक है, बी टू। जैसे इस प्रकार में यहाँ मैं अगर सेल लेता हूँ तो इस सेल का एड्रेस क्या होगा, यहाँ ई है और ये क्या है, 6 है, तो ई सिक्स इस सेल का एड्रेस है। ये कहलाता है सेल। जो रो और कॉलम ज्वाइंट होते हैं वहां जो कट, कटान बिंदु होता है वो क्या कहलाता है, सेल कहलाता है, ठीक है। तो MS excel में आपका ये अलग-अलग फाइल मेनू आएगा, home, insert, draw, page layout, formula, data, review, view, help, बहुत सारे अलग-अलग पॉइंट आपको मिलते जाएंगे, मेनू बार मिलेंगे, ठीक है। इस मेनू बार में ये जो कहलाता है ये कहलाता है रिबन, ठीक है, रिबन कहलाता है। तो ये ओवरव्यू था microsoft excel होता क्या है, किस प्रकार से है। अब microsoft excel होता क्या है, अगर इसको हम लोग इसका डेफिनेशन देखें तो बेसिकली ये क्या है, एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है। microsoft excel क्या है, ये एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है जो किसके लिए यूज होता है, गणितीय गणनाओं के लिए यूज होता है, या फिर जो भी न्यूमेरिकल डेटा रहते हैं, अंकीय डेटा रहते हैं, उनको स्टोर करने के लिए उपयुक्त माना जाता है। कौन सा, microsoft excel. जो नॉर्मल आपके वर्ड वाले फाइल रहते हैं वो एम एस वर्ड में हो जाते हैं, लेकिन कई बार होता है गणितीय गणनाएं आपको करनी रहती है, उनके लिए क्या यूज किया जाता है, microsoft excel यूज किया जाता है, ठीक है। अगर आप कॉर्पोरेट लाइन में काम कर रहे हैं, फाइनेंस लाइन में काम कर रहे हैं, तो आपका जो बेसिक काम होगा वो किसमें होगा, microsoft excel के थ्रू ही होगा। यहाँ पावर चार्ट बनाना, अलग-अलग जो भी आपके क्या रहते हैं, लुकअप टेबल बनाना, ये सारे चीज़ें आप excel के माध्यम से कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग अभी बिगिनर पर्पज से देख रहे हैं, साथ ही ये देख रहे हैं कि आप जो microsoft excel के shortcut की हैं उनको कैसे समझें। तो उसके लिए मैं सिंपली एग्जांपल के लिए एक सीट पहले से प्रिपेयर रखा हूँ, उस सीट को हम लोग देखते हैं, ठीक है।
इस सीट में हम लोग क्या करेंगे, आपका सीट नंबर सपोज मैं मान के चलता हूँ वन लेके चलता हूँ, ठीक है। इस सीट में मैं यहाँ इसको फॉर्मेटिंग कर देते हैं हम लोग और स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपका जो microsoft excel होता है, यहाँ अलग-अलग सेल दिख रहे हैं, ये सेल है, ठीक है, ये रो है और ये कॉलम है, ठीक है। तो एक बार पूछा गया था, ये एक बार पूछा गया है कि microsoft excel में कितने रो और कितने कॉलम होते हैं। सबसे पहला फैक्ट हम लोग देखते हैं रो और कॉलम कितने होते हैं। तो याद रखिएगा microsoft excel जो 2003 था या उससे पहले के वर्जन थे, उसमें वर्कशीट में आपका जो रो हुआ करता था वो कितना होता था, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस। कितना होता था, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस रो, और कॉलम की संख्या होती थी दो सौ छप्पन। ये कब की बात कर रहा हूँ, microsoft excel 2003 या उससे पहले के, ठीक है। जैसे ही हम लोग microsoft excel 2007 या उससे बाद के 2010, 2013, 2016 ये नए वर्जन में हम लोग आते हैं, तो इसमें रो की संख्या कितनी होती है, दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर, ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six row. Row अर्थात ये वाला जो पोर्शन है ये क्या कहलाता है, रो कहलाता है। और कॉलम की संख्या कितनी है, तो कॉलम की संख्या है सोलह हजार तीन सौ चौरासी। सीधा सीधा फैक्ट पूछ लिया जाता है, ठीक है। 2003 या उससे पहले में रो कितने थे, तो पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस, कॉलम कितने थे, तो दो सौ छप्पन। 2007 या उसके बाद वाले जितने MS excel हैं उसमें रो की संख्या कितनी है, तो दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर रो, और कॉलम कितने हैं, तो सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम, ठीक है। सीधा सीधा फैक्ट है, इसको रटना ही पड़ेगा। अब देखिए यहाँ हम लोग अगर बात करें आपका जो रो है और कॉलम है उसको कैसे पहचाने, हम लोग बता दिए रो इतना होता है, कॉलम इतना होता है। तो देखिए आपका जो रो रहता है वो नंबर सिस्टम में रहता है। ये देखिए बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, संतावन, अंठावन, इस टाइप से रो रहता है, वो किसमें रहता है, नंबर में रहता है, ठीक है। आप स्क्रॉल करते जाएंगे तो बहुत सारे आपको रो मिलेंगे। मैं सिंपली इसको क्या कर दे रहा हूँ, नीचे ड्रैग करते जा रहा हूँ। देखिए आप रो की संख्या क्या है, वो नंबर में है, ठीक है, one two three four five six इस टाइप से। और जैसे ही हम लोग कॉलम की बात करें तो कॉलम अल्फाबेट में आता है, A B C D E F G, इस टाइप से कॉलम अल्फाबेट में आता है, ठीक है। फिर उसके बाद जेड के बाद A A A A B A C इस टाइप का, फिर बी के बाद इस टाइप से ये बढ़ते जाता है, double B double C double D इस टाइप से डबल जेड तक आएगा। तो वो क्या होता है, कॉलम कहलाता है। कॉलम हमेशा याद रखिएगा अल्फाबेट में होता है और रो क्या रहता है, हमेशा नंबर में रहता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए इसमें हम लोग ये समझ गए कितने रो होते हैं और कितने कॉलम होते हैं। शॉर्टकट की में हम लोग स्टार्ट करते हैं जो कंट्रोल वाले शॉर्टकट की हैं बेसिक। जैसे कंट्रोल ए से स्टार्ट करेंगे, कंट्रोल ए में क्या होता है, सेलेक्ट ऑल होता है एमएस वर्ड में। लेकिन याद रखिएगा इसमें आपको अगर सेलेक्ट ऑल करना है, जैसे मैं एग्जांपल के लिए ये वाला सीट उठाता हूँ, सीट नंबर टू, ठीक है। सीट नंबर टू को मैं छोटा कर देता हूँ, ये मान के चलते हैं इस वाले सीट को उठाते हैं, इसको मैं सेलेक्ट ऑल करना चाहूँ तो देखिए यहाँ मेरा कर्सर कहाँ पे है, यहाँ पे है, ठीक है। कर्सर को मैं कहाँ रखा हूँ, यहाँ देव पे रखा हूँ। इसको मैं अगर सेलेक्ट ऑल करता हूँ तो एक बार में सेलेक्ट ऑल हुआ क्या, नहीं हुआ। कंट्रोल ए दबाने से पर्टिकुलर ये वाला जो फील्ड है ये सेलेक्ट हुआ। देखिए यहाँ मैं चंद्रशेखर में रखा हूँ, कंट्रोल ए दबाऊंगा, सिर्फ नेम वाला फील्ड सेलेक्ट होगा, पर्टिकुलर वो क्या होगा, टेबल का फील्ड सेलेक्ट होगा। फिर से कंट्रोल ए दबाऊंगा तो वो क्या हो जाएगा, ये पूरा पर्टिकुलर चार जो टेबल है उसको वो सेलेक्ट लेगा। और तीसरी बार जब दबाऊंगा तो सेलेक्ट ऑल, अर्थात पूरा का पूरा वर्कशीट जो है आपका वर्क बुक है उसको क्या कर लेगा, वो सेलेक्ट कर लेगा। तीन बार प्रेस करना रहता है, कई सिस्टम में ऐसे रहते हैं दो बार में होता है, लेकिन याद रखिएगा सेलेक्ट ऑल एक बार दबाने से पूरी तरह से सेलेक्ट नहीं होगा, ठीक है। वो एक पर्टिकुलर टेबल को सेलेक्ट करेगा। कंट्रोल ए के बाद अगला जो शॉर्टकट की है वो है कंट्रोल बी। कंट्रोल बी के लिए मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको इजीली दिखे। जैसे यहाँ पे एक नाम है आजाद, ठीक है, इस नेम में आजाद को मेरे को क्या करना है, बोल्ड करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, सिंपली कंट्रोल बी दबाऊंगा। कंट्रोल बी से क्या होता है, बोल्ड होता है। लेकिन कंट्रोल बी के अलावा अगर आपका सपोज कंट्रोल जो बी का बटन है वो काम नहीं कर रहा है तो आपको बोल्ड फिर से करना है। तो किस टाइप से हम लोग बोल्ड कर सकते हैं, उसके लिए याद रखिएगा बोल्ड करने के लिए कंट्रोल प्लस टू दबाएंगे तो क्या हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा। अर्थात बोल्ड के लिए दो शॉर्टकट की हैं, कंट्रोल प्लस बी और कंट्रोल प्लस टू, दोनों बोल्ड करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद कंट्रोल सी में क्या होता है, कंट्रोल सी में हमको पता है कंट्रोल सी में होता है कॉपी और कंट्रोल वी में क्या हो जाता है, पेस्ट हो जाता है। कॉपी के लिए कंट्रोल सी और पेस्ट के लिए कंट्रोल वी। अगर इस पर्टिकुलर सिलेक्शन को हटाना है तो डबल क्लिक करते हैं, वो सिलेक्शन हट जाता है, ठीक है। कंट्रोल सी कंट्रोल सी के बाद अगला आता है control plus D. Control plus D जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ जो चंद्रशेखर लिखा है उसको मेरे को यहाँ कॉपी करना है, तो एक काम कर सकता हूँ, यहाँ से कॉपी करूंगा और यहाँ से पेस्ट करूंगा, ठीक है। अगर मेरे को ये दोनों काम नहीं करने हैं, कॉपी पेस्ट वाला काम नहीं करना है, मेरे को यहाँ फुल नेम जो लिखा है उसको सेम नीचे फुल नेम लिखना है, तो मैं क्या करूंगा, उसके लिए कंट्रोल डी करूंगा। तो क्या करेगा, वहां का जो टेक्स्ट है और वहां का फॉर्मेट है दोनों ही वो क्या कर रहा है, कॉपी कर रहा है। अब मैं नीचे फिर से फुल नेम लिखने वाला हूं तो कंट्रोल डी दबाऊंगा, वो क्या करेगा, ये कहलाता है फील्ड डाउन। फील्ड डाउन अर्थात जो ऊपर में जो भी चीज लिखा है, जिस फॉर्मेट में लिखा है, उसको सेम नीचे में पूरे उसके फॉर्मेट के साथ, उसके कलर के साथ कॉपी करना क्या कहलाता है, फील्ड डाउन कहलाता है, ठीक है। ये कंट्रोल डी से होता है। अब कंट्रोल डी के बाद अगला जो आता है कंट्रोल ई। कंट्रोल ई को कहा जाता है फ्लैश फिल। कैसे फ्लैश फिल करते हैं, देखिए मान के चलते हैं ये एग्जांपल के लिए यहाँ पे एक डेटा लिया हुआ है मैंने, ठीक है। इस डेटा में आप देख पा रहे होंगे यहाँ नेम है, प्रीफिक्स है, फर्स्ट नेम, सरनेम, एड्रेस है, सिटी, स्टेट और पिन कोड। अब ये पूरा क्या है, ये जो डेटा है और ये डेटा है ये एक साथ मिक्स हुए हैं, ठीक है। हमको क्या करना है, इस डेटा को सेपरेट सेपरेट करना है। सेपरेट सेपरेट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, फ्लैश फिल करने के लिए इसके लिए हम लोग सिंपली क्या कर सकते हैं, एक एक फ़ाइल को जैसे प्रीफिक्स है, ये प्रीफिक्स में यहाँ आप देख पा रहे होंगे प्रीफिक्स क्या लिखा हुआ है, मिस्टर लिखा हुआ है। तो मैं यहाँ एम आर और डॉट ये लगा देता हूँ मिस्टर। कुछ हुआ क्या? नहीं हुआ। लेकिन जैसे ही हम लोग उसके नीचे वाले सेल में आते हैं और कंट्रोल प्लस ई दबाते हैं, वो क्या कर लेगा, फ्लैश फिल कर लेगा। और आप इस फ्लैश फिल में आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, जहाँ मिस्टर था वहाँ मिस्टर है, जहाँ मिस है वहाँ मिस आ गया, जहाँ मिसेस है वहाँ मिसेस, अर्थात उसके जो नेम के आगे प्रीफिक्स लगे हुए थे उसको वो कॉपी कर लिया। अब सेम चीज मेरे को क्या करना है, इसका जो नेम है फर्स्ट नेम उसको मैं लिख देता हूँ, ठीक है, और मैं क्या करूंगा, सिंपली कंट्रोल प्लस ई दबाऊंगा, फ्लैश फिल हो जाएगा। आप देख पा रहे होंगे अपने आप वो डेटा क्या कर ले रहा है, वो ले ले रहा है, ठीक है। कहाँ फर्स्ट नेम जैसे आजाद, बबलू, चंद्रशेखर, देव, फाल्गुनी, गजेंद्र, इस सॉरी ईश्वर है, ठीक है, ईश्वर, जया, छाया, लंकेश, संतोष, इस टाइप का फर्स्ट नेम ले लिया। अब अगर मेरे को इसका जो सरनेम है वो लाना है तो मैं क्या करूंगा, सिंपली शुरू का एक सरनेम लिख लूंगा, ठीक है, उसके बाद कंट्रोल प्लस ई दबाऊंगा, ये क्या हो जाएगा, फ्लैश फिल, अपने आप वो क्या ले ले रहा है, उसका सरनेम ले ले रहा है, ठीक है। यही फ्लैश फिल को हम लोग इसमें करते, देखिए अब फ्लैश फिल के माध्यम से अगर आप दूसरा चाहें, सिटी में मैं लिखता हूँ यहाँ पे इंदौर, दूसरा यहाँ लिखता हूँ भोपाल, इस टाइप से लिखूं बहुत समय लगेगा, ठीक है। देखिए आप यहाँ अपने आप क्या कर लिया, वो फ्लैश फिल कर लिया। अगर हम हमको वो भी नहीं कराना है तो सिंपली क्या करेंगे, एमपी लिख दिए, ठीक है, एमपी करके इस टाइप से छोड़ दिए और यहाँ पे कंट्रोल ई कर दिए, अपने आप वो क्या कर लेगा, जो भी स्टेट है उसको फ्लैश फिल ले लेगा। पिन कोड को लिखना है, पिन कोड को मैं क्या करूंगा, four five three double one five, ठीक है, ये पिन कोड इंदौर का है, बाकी सब जगह के पिन कोड अलग अलग है। फ्लैश फिल करना है, कंट्रोल ई दबाऊंगा, तुरंत फ्लैश फिल हो जाएगा। देखिए इससे मेरा बहुत ज़्यादा समय बच चुका। मैं यहाँ सिटी के name, pin code, state name, ये सारी चीज़ें मैं क्या कर सकता हूँ, बहुत ईजिली मैं देखिए इसको फिल कर डाला। जबकि ये डेटा मैं अगर मैनुअली फिल करने जाता तो बहुत समय लगता, ठीक है। तो कंट्रोल ई के माध्यम से क्या होता है, फ्लैश फिल होता है, ये बहुत बार पूछा गया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कंट्रोल डी क्या है, फिल डाउन, और कंट्रोल ई फ्लैश फिल, ठीक है। कंट्रोल ई के बाद अगला जो आता है कंट्रोल एफ। कंट्रोल एफ किस लिए यूज होता है, तो फाइंड एंड रिप्लेस। देखिए कंट्रोल एफ जैसी यूज हम, हम, हम लोग करेंगे तो क्या होगा, फाइंड का ऑप्शन और रिप्लेस का ऑप्शन। जैसे यहाँ फाइंड में हम लोग पर्टिकुलर इस रेंज को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, इस रेंज में मैं क्या करता हूँ, यहाँ सेलेक्ट करता हूँ और कंट्रोल एफ कर देता हूँ। अब यहाँ हमको क्या चाहिए, मिस्टर है, एम आर, मिस्टर को हमको फाइंड करना है, तो यहाँ फाइंड ऑल करेंगे, दिखा देगा कहाँ कहाँ मिस्टर है, ठीक है। यहाँ देखिए आप दिख, दिख पा रहा होगा आपको इतने मिस्टर हैं। इसको क्लोज कर देते हैं। हम लोग को मिस्टर की जगह क्या रिप्लेस करना है, फाइंड एंड रिप्लेस में मिस्टर की जगह हमको श्री लिखना है, ठीक है, S H R double E, ठीक है, श्री लिखना है। तो यहाँ रिप्लेस ऑल कर देते हैं। देखिए आप देख पा रहे होंगे यहाँ जितने भी जगह मिस्टर था वहां क्या हो गया, श्री श्री श्री। अब हमको मान के चलते हैं मिस जहां लिखा है वहां क्या लिखना है अपने को, कुमारी, और रिप्लेस ऑल कर देते हैं।
ठीक। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे जहाँ मिस था वहाँ कुमारी हो चुका है, ये कुमारी, ठीक है। और जहाँ मिसेस है, एक बार और रिप्लेस करता हूँ, एक बार और रिप्लेस करते हैं। रिप्लेस में हम लोग क्या लिखेंगे, मिसेस, और मिसेस को हम लोग किससे रिप्लेस कर देंगे, श्रीमती, ठीक है, रिप्लेस ऑल। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे ये श्रीमती हो गया। इस टाइप से फाइंड और रिप्लेस काम करता है कंट्रोल एफ से, ठीक है। कंट्रोल एफ के बाद अगला जो आता है control G. Control G go to के लिए यूज होता है, गो टू। गो टू में हम लोग जैसे मान के चलते हैं यहाँ कोई पर्टिकुलर सेल है, जैसे मैं यहाँ एक सेल का बता रहा हूँ, जैसे ये वाला सेल है क्या एफ ट्वेंटी थ्री, ये एफ देखिए ये ट्वेंटी थ्री में है और ये एफ में है, तो इसके कारण इसको एफ ट्वेंटी थ्री पढ़ा जाता है, ठीक है। इसका सेल का ये लोकेशन है। अब हमको, मैं यहाँ हूँ, मान के चलते हैं सेल नंबर वन में, ठीक है, सेल नंबर वन में है, हमको जाना है एफ ट्वेंटी थ्री में, तो एफ और ट्वेंटी थ्री हम लोग यहाँ टाइप करते हैं। अब देख पा रहे होंगे, जूम कर दे रहा हूँ, एफ ट्वेंटी थ्री हम लोग जैसे ही टाइप करेंगे, ओके करेंगे, वो वहाँ पहुँच गया उस पर्टिकुलर सेल में, ठीक है। ये ट्वेंटी थ्री का हो गया, ये एफ का हो गया। अगर हमको मान लो एक हज़ार वाला फील्ड है, ठीक है, जैसे एक हज़ार पेज है, उसमें जेड थाउजेंड में मैं करता हूँ, ठीक है, ओके करूंगा, जे जेड थाउजेंड में जैसे ही ओके करूंगा वो पहुंच गया कहाँ, थाउजेंड वाले रो में और जेड वाले लाइन में, ठीक है। ये वाला क्या हो गया, जेड थाउजेंड का इसका सेल वैल्यू हो गया। क्लियर है। अब अपने को यहाँ से इतना स्क्रॉल करने से अच्छा है, स्क्रॉल करके ऊपर जाएं, उससे अच्छा है मैं क्या करूं, सीधा हम लोग गो टू करें और ए वन कर देता हूं, सीधा पहले वाले सेल में पहुंच गया, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग क्या कर सकते हैं, आपका <clears throat> गो टू कमांड यूज कर सकते हैं, किसमें, MS excel में। कंट्रोल प्लस जी किसके लिए यूज होता है, गो टू के लिए यूज होता है। यहाँ तक क्लियर है। गो टू के बाद अगला जो शॉर्टकट की है कंट्रोल जी के बाद वो अगला है control plus H. Control plus H जैसी करते हैं हम लोग का फाइंड एंड रिप्लेस में रिप्लेस वाला ऑप्शन खुलता है, ठीक है। कंट्रोल एफ में फाइंड, कंट्रोल जी में गो टू, कंट्रोल एच में रिप्लेस। रिप्लेस वाला भी मैं आपको उदाहरण बता दिया था, जैसे मिसेस का श्रीमती किया था। अब अपने को मान लो श्रीमती की जगह हम लोग क्या करते हैं, श्रीमती की जगह हम लोग मिसेस ही कर देते हैं, एम आर एस, ठीक है। तो ये क्या कर देगा, रिप्लेस कर देगा जहाँ जहाँ भी रहेगा। जैसे ये मिसेस था वो मिसेस हो गया, ठीक है। इस प्रकार से ये क्या होता है, रिप्लेस होता है कंट्रोल प्लस एच के माध्यम से। कंट्रोल प्लस एच के बाद अगला शॉर्टकट की है वो क्या है, कंट्रोल प्लस आई। देखिए हम लोग देखे थे कंट्रोल प्लस आई में क्या होता है, इटैलिक होता है, ठीक है। कंट्रोल प्लस आई जैसे ही करूंगा वो क्या हो जाएगा, इटैलिक हो जाएगा। लेकिन कंट्रोल प्लस आई के अलावा भी एक शॉर्टकट की है इटैलिक करने का, वो है कंट्रोल प्लस थ्री, ठीक है। कंट्रोल प्लस आई में भी इटैलिक होता है और कंट्रोल प्लस थ्री में भी आपका जो फॉन्ट है वो इटैलिक हो जाता है। जैसे इसको मैं बड़ा करता हूँ, ठीक है, इसको बड़ा कर देते हैं, ये आपका क्या है, नॉर्मल है। इस नॉर्मल को कंट्रोल प्लस थ्री जैसे ही प्रेस करूंगा वो इटैलिक हो जाएगा।
ठीक है, अगर आप लोग सिस्टम यूज़ करते हैं तो ये जो जितने भी शॉर्टकट की बता रहा हूँ आप खुद से प्रयोग करके देखिएगा। उससे क्या होता है, आप जब खुद से प्रयोग करेंगे तो आपको ज़्यादा वो आसानी से याद रहती है, पेपर में उसको याद करना या रटना नहीं पड़ता। ठीक है, कंट्रोल प्लस आई या फिर कंट्रोल प्लस थ्री के माध्यम से हम लोग इटैलिक कर सकते हैं, इटैलिक या तिरछा। ठीक है, उसके बाद कंट्रोल आई के बाद जो अगला कमांड आता है वो क्या है, कंट्रोल प्लस के। जैसे कंट्रोल प्लस के करते हैं, मैं आपको बताया था Hyperlink देने का। ठीक है, कंट्रोल प्लस के में हम लोग Hyperlink दे सकते हैं या वेब एड्रेस दे सकते हैं, कोई फाइल का दे सकते हैं एड्रेस, कोई ईमेल एड्रेस दे सकते हैं, कोई अलग-अलग जो है हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। Hyperlink से मतलब अगर उस पर्टिकुलर मैं फाइल को खोलूँ तो क्या हो, अपना कोई डॉक्यूमेंट भी खुल सकता है। ठीक है, ये मैं अलग-अलग मेरे डॉक्यूमेंट हैं, जैसे उमंग डॉट पी एच डी, ये फाइल मेरे को खोलना है तो मैं यहाँ Hyperlink कर सकता हूँ। जैसे ही मैं चंद्रशेखर को क्लिक करूँगा वो फोटोशॉप का जो फॉर्मेट वाला फाइल है वो इसको क्लिक करने से डायरेक्ट खुल जाएगा, यहाँ से वो पाथ वो उसको ले लेगा। ठीक है, तो इसके माध्यम से Hyperlink दिया जाता है। ठीक है, Hyperlink के लिए कौन सा शॉर्टकट की है, control plus K. Control plus K के बाद जो अगला है शॉर्टकट की वो क्या है अपना कंट्रोल प्लस एल। जैसे मान लेते हैं हम लोग यहाँ पे एक इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, कंट्रोल प्लस एल जैसी दबाऊंगा, यहाँ देख रहे हैं क्रिएट टेबल, इसके माध्यम से हम लोग टेबल क्रिएट कर सकते हैं। जैसे ये है अपना, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और इतने का मेरे को क्या बनाना है, टेबल बनाना है। कंट्रोल एल जैसी करूंगा ये टेबल बना देगा। ये देखिए, ये टेबल का कलर हम लोग चेंज कर सकते हैं और इस इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, अलग-अलग मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। सेलेक्ट ऑल को हटा दूंगा, मेरे को सिर्फ किसका डेटा देखना है, फाल्गुनी का डेटा देखना है, तो यहाँ फाल्गुनी वाला जो डेटा रहेगा वो शो हो जाएगा। मैं उसी को इसमें एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ आपको। यहाँ मान के चलते हैं हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस एल जैसी ही करेंगे, ये क्या कर लेगा, इसको टेबल में कन्वर्ट कर देगा। इस टेबल को मैं क्या करता हूँ, अपने हिसाब से कलर कर देता हूँ और इस टेबल में मेरे को किसका देखना है, मान के चलते हैं श्री गजेंद्र साहू का देखना है, तो श्री गजेंद्र साहू का जो भी डेटा रहेगा वो मैं यहाँ से फिल्टर कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये किस लिए यूज होता है, शॉर्ट में टेबल बनाने के लिए। ठीक, कंट्रोल एल से क्या होता है, insert टेबल। ठीक, आपके जो भी डेटा वाले फील्ड हैं उसमें डायरेक्ट आपको टेबल डालना है तो कंट्रोल प्लस एल करेंगे, वो टेबल उसमें डेटा में डाला जाएगा या फिल हो जाएगा। ठीक है, कंट्रोल एल के बाद जो अगला शॉर्टकट की आता है वो है कंट्रोल एन। एन सबको पता है न्यू के लिए क्या यूज किया जाता है, कंट्रोल प्लस एन। यहाँ जैसे ही हम लोग कंट्रोल एन करेंगे ये क्या हो जाएगा, नया वर्कबुक या नया वर्कशीट खुल जाएगा कंट्रोल एन के माध्यम से। ठीक है, और अगला जो है एन के बाद अगला आता है कंट्रोल प्लस ओ। ओ किसके लिए यूज होता है, ओपन करने के लिए। ठीक है, एम एस वर्ड में भी यही चीज़ देखे थे, ओपन जो भी हम लोग रिसेंट काम किए हुए हैं वो सारे क्या होते हैं, ओपन करने के लिए हम लोग कंट्रोल ओ का यूज करते हैं।
ओ के बाद जो अगला आता है कंट्रोल पी, इसको मैं क्लोज कर दे रहा हूँ। क्लोज करने के लिए हम लोग सिंपली क्या कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू दबाएंगे वो क्लोज हो जाएगा, ठीक है, क्लोज हो गया। उसके बाद हमको अगर करना है प्रिंट तो कंट्रोल प्लस पी जैसे ही प्रेस करते हैं, कंट्रोल प्लस पी, तो यहाँ प्रिंट का डायलॉग बॉक्स खुल जाता है और हमारा जो भी डेटा है वो क्या हो जाता है, प्रिंट के लिए रेडी हो जाता है। यहाँ प्रिंट में अलग-अलग प्रीव्यू मिलते हैं, जैसे ये लैंडस्केप है और ये पोर्ट्रेट है। पूछा जाता है लैंडस्केप या पोर्ट्रेट क्या है, तो ये पेज का ओरिएंटेशन है, पेज देखने का तरीका है। कितने प्रकार के होते हैं पेज को देखने के लिए या पेज को प्रिंट करने के लिए, दो प्रकार के। एक होता है पोर्ट्रेट यानी कि सीधा वाला, ये पोर्ट्रेट व्यू है, और ये क्या है, लैंडस्केप है, ठीक है। लैंडस्केप मतलब लेटा हुआ, ठीक है, और पोर्ट्रेट मतलब सीधा। और इसमें पेज के अलग-अलग आप फॉर्मेट दे सकते हैं। इसको आप क्या कर सकते हैं, इसका जो मार्जिन है उसको नेरो कर सकते हैं, इसको प्रिंट भी कर सकते हैं, इवन आप पीडीएफ में इसको सेव भी कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से प्रिंट कमांड के माध्यम से हम लोग करते हैं कंट्रोल प्लस पी का यूज करके। कंट्रोल प्लस पी के बाद जो अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है वो है कंट्रोल प्लस क्यू। ये बहुत ज़्यादा यूज होता है। जैसे कंट्रोल प्लस क्यू दबाऊंगा, यहाँ देखिए आपको क्या मिल रही है, क्विक एनालिसिस का फॉर्मेट मिल रहा है। ये क्या है, क्विक एनालिसिस है। आप देख पा रहे होंगे quick analysis control plus Q, ठीक है। इसके माध्यम से हम लोग क्या कर सकते हैं, कोई भी कलर रेंज हम लोग डिसाइड कर सकते हैं। इस रेंज में इससे बड़ा होगा तो ग्रीन कलर होगा, इससे छोटा होगा रेड कलर होगा या फिर व्हाइट रहेगा। इसमें हम लोग फॉर्मूला सेट कर सकते हैं, जो सबसे बड़ा है ग्रेटर वाला, देखिए यहाँ ग्रेटर का फॉर्मूला जैसे सेट किए, सबसे बड़ा वाला क्या हो गया, कलरफुल हो गया। इस टाइप से अलग-अलग इसमें क्या कर सकते हैं हम लोग, डिजाइन आइकॉन दे सकते हैं। जो सबसे बड़ा है वो इंक्रीज में रहेगा, जो लगभग बराबर है वो येलो में रहेंगे, जो सबसे छोटे हैं या सबसे कम वैल्यू वाले हैं वो क्या रहेंगे, रेड में रहेंगे। इस टाइप का इसमें इमोजी डाल सकते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग इसको चार्ट के रूप में देख सकते हैं, टूल्स बना सकते हैं, टेबल्स क्रिएट कर सकते हैं, पावर चार्ट, पावर टेबल, अलग-अलग फॉर्म। तो ये चीज़ जो करने का काम होता है ये कहलाता है क्विक एनालिसिस, तुरंत इसको देखने के लिए। तो उसके लिए कंट्रोल प्लस क्यू दबाया जाता है। कंट्रोल प्लस क्यू के बाद जो अगला शॉर्टकट की है वह है कंट्रोल प्लस आर. एक आपको मैं बताया था, याद है, कंट्रोल प्लस डी बताया था। कंट्रोल प्लस डी, डी जैसे करते हैं वो फील्ड डाउन करता है, ये बताया था, ठीक है। जो भी ऊपर का डेटा रहता है, ये सपोज ये डेटा है, ठीक है, ये डेटा है, इसको नीचे प्रेस करना है तो कंट्रोल डी दबाएंगे वो नीचे आ जाएगा, ये कहलाता है फील्ड डाउन। लेकिन यही चीज अपने को अगर राइट में करना है, कंट्रोल डी दबाएंगे तो राइट में होगा क्या, नहीं हो रहा है। यहाँ जैसे करते हैं तो कंट्रोल डी दबाते हैं तो ऊपर का नीचे आ जा रहा है, ठीक है। अब इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, राइट में लाने के लिए कंट्रोल प्लस आर जैसी करेंगे, ये जो लेफ्ट में डेटा है वो डेटा कहाँ चला जाता है, राइट में कॉपी हो जाता है, उसको कहा जाता है फील राइट।
ठीक है? कंट्रोल प्लस डी से फील्ड डाउन होता है, ठीक है? कंट्रोल प्लस डी से फील्ड डाउन। जैसे इसको नीचे मेरे को करना है तो क्या करूँगा, कंट्रोल डी करूँगा, तो ये जो डेटा है वो सेम नीचे फिल हो गया। लेकिन ये डेटा को यहाँ फिल राइट करना है तो मैं कंट्रोल प्लस आर करूँगा, वो डेटा, ये वाला जो डेटा है वो फिल राइट हो जाएगा, ठीक है? कंट्रोल प्लस आर से फील राइट या फिर जो भी डेटा है उसको राइट में डालने के लिए राइट सेल में। अगला है कंट्रोल प्लस आर के बाद कंट्रोल प्लस एस, जो है ब्रह्मास्त्र। ब्रह्मास्त्र लाइफ सेवर क्या है, सेव। कोई भी फाइल को आपको सेव करना है, कौन सा बटन दबाते हैं आप, कंट्रोल प्लस एस, ठीक है, सेव करने के लिए। सेव के बाद जो अगला शॉर्टकट की आता है वो क्या आता है, कंट्रोल प्लस यू. जैसे यहाँ पे देखिए इंदौर लिखा हुआ है, इंदौर को मेरे को अंडरलाइन करना है। सबसे पहले मैं इसको क्या कर देता हूँ, बोल्ड कर देता हूँ। तो इसको अंडरलाइन करने के लिए कंट्रोल प्लस यू जैसी हम लोग प्रेस करेंगे अंडरलाइन हो जाएगा। लेकिन अंडरलाइन का और एक शॉर्टकट की है, वो है कंट्रोल प्लस, जैसे इसको अंडू कर दे रहा हूँ, कंट्रोल प्लस जैसी फोर दबाऊंगा तो भी क्या होगा, अंडरलाइन हो जाएगा। तो अंडरलाइन के लिए दो शॉर्टकट की, कंट्रोल प्लस यू या फिर कंट्रोल प्लस फोर, ठीक है। बोल्ड के लिए दो शॉर्टकट की था, कंट्रोल प्लस बी या फिर कंट्रोल प्लस टू। इटैलिक के लिए कंट्रोल प्लस आई या फिर कंट्रोल प्लस थ्री। अंडरलाइन के लिए कंट्रोल प्लस यू या फिर कंट्रोल प्लस फोर, ठीक है। अब मान के चलते हैं यहाँ वाला लेते हैं, ठीक है। इसमें हमको क्या करना है, कोई कॉलम को हाइड करना है। यहाँ एक डेटा है, इसको मैं एक्स कर दे रहा हूँ, यहाँ डाल दे रहा हूँ, ठीक है। अब मेरे को लगता है कि यहाँ जितना कॉलम है, इस कॉलम को मेरे को हाइड करना है, पूरा का पूरा कॉलम। तो मैं उसके लिए क्या करूँगा, हाइड करने के लिए एक वाला यहाँ पे है और यहाँ पे ये है, ठीक है। इसको इस प्रकार से सिंपली ले जाता हूँ मैं यहाँ पे, आपको समझाने के लिए ये चीज़ कर रहा हूँ। अगर आप देखेंगे यहाँ कॉलम नंबर जो एक है, ए है, वो कॉलम क्या है, खाली है, और दो रो खाली है, वन और टू। इन दोनों रो को मेरे को हाइड करना है और इस कॉलम को हाइड करना है। उसके लिए मैं क्या करूंगा, सिंपली इस कॉलम को हाइड करने के लिए इसको सेलेक्ट कर लूंगा या फिर नॉर्मली किसी सेल में रहूंगा उस कॉलम के, और कंट्रोल प्लस जीरो जैसी दबाऊंगा वो कॉलम क्या हो जाएगा, हाइड हो जाएगा। सेम ये रो को हाइड करने के लिए मैं क्या करूंगा, उस रो में रहूंगा और कंट्रोल प्लस नाइन दबा दूंगा, इस रो में आके कंट्रोल प्लस नाइन, तो क्या हो जाएंगे, वो हाइड हो जाएंगे। आप देख पा रहे होंगे यहाँ स्टार्ट हो रहा है तीन से, एक और दो गायब किए हैं, यहाँ एक को गायब किए हैं, बी से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। इस प्रकार से हम लोग क्या कर सकते हैं, कॉलम और रो को हाइड कर सकते हैं। रो को हाइड करने के लिए कंट्रोल प्लस नाइन, कॉलम को हाइड करने के लिए कंट्रोल प्लस जीरो। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए कई बार पूछा जाता है ये चीज कि किसी सेल में लिखे हुए डेटा को बीच से काटने के लिए कौन सा शॉर्टकट की प्रयोग किया जाता है। कोई सेल है उसके बीच से काटने के लिए, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है बबलू लिखा हुआ है, तो बबलू नाम को हमको बीच से काटना है। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, simply control plus five button use करेंगे। देखिए वो बीच से कट गया। जैसे पटेल को काटना है कंट्रोल प्लस सॉरी, जैसे पटेल को काटना है तो मैं क्या करूंगा, कंट्रोल प्लस फाइव जैसे ही दबाऊंगा वो क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा। जिस भी वो को करना है आपको क्या कर सकते हैं आप, कंट्रोल प्लस फाइव, ठीक है, कंट्रोल प्लस फाइव जैसे ही आप प्रेस करते जाएंगे वो सारे जो भी डेटा रहेंगे वो बीच से कटते जाएंगे। तो ये क्या कहलाता है आपका, टाइप किए हुए वर्ड को बीच से काटने के लिए या बीच से कट करने के लिए जो shortcut Key है वो क्या है, कंट्रोल प्लस फाइव। यहाँ तक क्लियर है। अब मान के चलते हैं, देखिए आपका जो भी फाइल है उसको हमको क्या करना है, कॉपी कर लिए, कंट्रोल सी से होता है कॉपी, पेस्ट के लिए कंट्रोल वी, ये पता है, control C plus control V, या फिर कट करने के लिए कंट्रोल एक्स, पेस्ट करने के लिए कंट्रोल वी, अर्थात पेस्ट वाला काम है वो कंट्रोल वी में होता है। अगर हमको कोई डॉक्यूमेंट है, इस डॉक्यूमेंट को क्लोज करना है तो क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू करेंगे, वो डॉक्यूमेंट क्लोज हो जाएगा, अर्थात control plus W close the document, control plus O open the document, control N new document, ठीक है, न्यू वर्क बुक के लिए। यहाँ तक क्लियर है। उसके अलावा एक चीज होता है अंडू, कंट्रोल जेड से क्या होता है अंडू, अगर हम लोग कट करके यहाँ लाए हैं उसको नहीं करना है अंडू, और वही चीज वापस करना है तो उसके लिए कंट्रोल वाई रीडू, ठीक है, अंडू और रीडू। तो यहाँ से ए टू जेड क्या हो गया, अपना जो Shortcut Key था वो कवर हो गया। उसके साथ साथ कंट्रोल वाले जो Shortcut Key थे वो भी हम लोग देख चुके। अब स्पेशल Shortcut Key हम लोग देखते हैं फंक्शन की, ठीक है। फंक्शन की के माध्यम से क्या-क्या हम लोग कर सकते हैं उसको देखते हैं। तो सबसे पहले जो फंक्शन की आता है वो आता है आपका क्या, F one. F one function की आप जैसे ही प्रेस करेंगे आपका जो हेल्प मेनू है वो खुल जाएगा। इसके माध्यम से आप जो भी हेल्प लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं, ठीक है। मैं हेल्प मेनू क्लोज कर दे रहा हूँ। एफ वन के बाद जो अगला आता है वो है एफ टू। देखिए आप इस पर्टिकुलर सेल में देखिए सिंह जो लिखा हुआ है, इसमें मैं अगर सेलेक्ट करता हूँ और कुछ भी लिखना चाहता हूँ, जैसे ये बाबा लिखा, ठीक है, आजाद बाबा, तो वहां का सिंह क्या हो गया, गायब हो गया। लेकिन मेरे को सिंह का सिंह को पूरी तरह से गायब नहीं करना था, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, अंडू कर दिया और इसको यहाँ जाऊंगा फॉर्मूला बार में, इस फॉर्मूला बार में जाके यहाँ क्लिक करूंगा और कुछ भी लिखूंगा तो वो एडिट होगा। जैसे घानिया, ठीक है, ये सिंह की जगह मैं क्या कर दिया, सिंघानिया कर दिया, ठीक, आजाद सिंघानिया। तो यहाँ सिंह की जगह मेरे को सिंघानिया करने के लिए क्या करना पड़ रहा है, इस पर्टिकुलर बार को सेलेक्ट करना पड़ रहा है। उसको डायरेक्ट हम लोग किस में कर सकते हैं, यहाँ जैसे सिंह लिखा हुआ है इसको करेंगे एफ टू दबाएंगे, हमारा क्या होगा, यहीं से इसको एडिट कर सकते हैं, इस फॉर्मूला बार में जाकर लिखने की जरूरत नहीं है। तो उसके लिए कौन सा Shortcut Key है, फंक्शन टू, एफ टू, अर्थात चुने हुए सेल को एडिट करने के लिए जो Shortcut Key है वो क्या है, एफ टू है। यहाँ तक क्लियर है। अब मान के चलते हैं जैसे हमको बनाना है कोई नेम का अलग से, ठीक है, नाम पेस्ट करना है तो कंट्रोल प्लस एफ थ्री के जैसे ही हम लोग करेंगे हम लोग नेम मैनेजर में आ जाएंगे और अलग-अलग नाम हम लोग बना सकते हैं। यहाँ टेबल जो दिए हुए हैं, टेबल टू, टेबल थ्री, यहाँ जहाँ ये सब क्या है, नेम मैनेजर है। उस नेम मैनेजर में जाके हम लोग कुछ भी चीज़ फिल्टर कर सकते हैं, ठीक है, name with errors, name without errors, define names, table names, क्लियर फ़िल्टर, जितने भी फ़िल्टर लगे हैं उसको मैं सपोज़ यहाँ से हटा भी सकता हूँ। वो सारे काम किसमें होते हैं? कंट्रोल प्लस एफ़ थ्री। इसको कहा जाता है जो आपका फ़िल्टर है, नेम फ़िल्टर, ठीक है? नेम फ़िल्टर के नाम से जाना जाता है कि आपका कंट्रोल प्लस एफ़ थ्री, ठीक है? नेम अ सेल, कोई भी सेल को नामकरण करने के लिए कंट्रोल प्लस एफ़ थ्री का यूज़ किया जाता है, ठीक है? अगला जो आता है वो है स्पेल चेक का, ठीक है? स्पेल चेक में जैसे ये आज़ाद के स्पेलिंग है, मैं इसको सिंपली क्या करता हूँ, कंट्रोल प्लस एफ़ सेवन कर देता हूँ, ठीक है? Sorry, normally F seven press करते हैं तो देखिए आज़ाद डिक्शनरी में नहीं है, इसको हम लोग क्या करते हैं, डिक्शनरी में ऐड कर देते हैं, ठीक है? और क्लोज कर देते हैं। अब यहाँ से फिर से स्पेल चेक करेंगे तो स्पेल चेक करेंगे तो आज़ाद अपने डिक्शनरी में है, ठीक है? ये आज़ाद को हम लोग स्पेल चेक करते हैं तो ये हमारी डिक्शनरी में है, लेकिन बबलू नहीं है, बाबुल है, बबू है, बबल है, इस टाइप का अलग अलग है। तो ये क्या होता है, ये बेसिकली इंग्लिश में स्पेल, आपका जो स्पेलिंग रहता है वो इंग्लिश में रहता है, उसका स्पेलिंग चेक करने के लिए यूज़ होता है, हिंदी नामों के लिए ये यूज़ नहीं होता, ठीक है? ग्रामर आपका जो भी रहेगा इंग्लिश में अगर आप काम कर रहे हैं तो स्पेल चेक करने के लिए आपका क्या है, एफ़ सेवन है, ठीक है? और आपका ट्रीजर जो आता है वो क्या आता है, शिफ्ट प्लस एफ़ सेवन आएगा, ठीक है? इसमें हम लोग कुछ भी चीज करते हैं, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताया था क्या टीचर का, ठीक है? जैसे ही टीचर सर्च करता हूँ, educator, tutor, instructor, coach, trainer, lecturer, इस टाइप का जो भी आता है ये आता है शिफ्ट प्लस एफ़ सेवन से, ठीक है? नॉर्मल एफ़ सेवन से क्या होता है आपका स्पेल चेक होता है और शिफ्ट प्लस एफ़ सेवन से ये आपका ट्रीजर आता है, ठीक है? इसके अलावा जो आपका अलग से शॉर्टकट की है उनको हम लोग देखते हैं, जैसे एफ़ ट्वेल्व है, एफ़ ट्वेल्व शॉर्टकट की से आपका क्या आता है, सेव एस का डायलॉग बॉक्स आता है। जैसे ही हम लोग एफ़ ट्वेल्व प्रेस करेंगे यहाँ सेव एस आएगा। याद रखिएगा सेव के लिए कंट्रोल एस है, लेकिन एफ़ ट्वेल्व जैसे ही करते हैं सेव एस का डायलॉग बॉक्स आता है। यहाँ तक क्लियर है? उसके अलावा किसी पर्टिकुलर सेल में हमको कमेंट ऐड करना है, जैसे मान लीजिए यहाँ बबलू जो लिखा है इसमें मेरे को क्या करना है, या फिर ये संतोष जैसे लिखा हुआ है एग्जाम्पल के लिए, इसमें मेरे को कोई कमेंट, पर्टिकुलर कमेंट ऐड करना है तो उसके लिए मैं शिफ्ट प्लस एफ टू जैसे ही दबाऊंगा, यहाँ पे कोई कमेंट आ जाएगा। जैसे इस कमेंट में मैं क्या लिख देता हूँ, नॉर्मली लिख देता हूँ हॉस्टल वार्डन, ठीक है। अब ये बंद कर देता हूँ, तो यहाँ मेरे को पता चल गया कि पर्टिकुलर मैं जब सेल में आऊंगा मेरे को क्या पता चल रहा है, संतोष लिखा है वो हॉस्टल वार्डन। मैं इस टाइप से अपने स्टूडेंट का डेटा यूज कर सकता हूँ। जैसे यहाँ मैं चंद्रशेखर जो लिखा हुआ है इस वाले में मैं जैसे ही हमको क्या करना रहेगा, कमेंट इंसर्ट करना रहेगा, शिफ्ट प्लस एफ टू जैसे ही मैं करूंगा इसमें कमेंट आ जाएगा। जैसे मान लीजिए जाए मेरा नाम के पीछे मैं लिख दे रहा हूँ टीचर, ठीक है। तो यहाँ जैसे ही मैं करूंगा ये क्या हो जाएगा, टीचर। जैसे ही चंद्रशेखर में आऊंगा वो कमेंट अपने को शो होगा। जैसे संतोष में जाएंगे वो क्या होगा, हॉस्टल वार्डन, ये शो कर रहा है। जैसे यहाँ पे मैं लिख दिया, यहाँ अगर मेरे को कमेंट देना है शिफ्ट के साथ हम लोग दबाएंगे एफ टू, ठीक है। यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ सी डी पी ओ।
ठीक। अगर इसको मैं जैसे जब भी जाऊंगा यहाँ पे वो दिखाई देगा, तो इससे पता चलता है कौन आ, इसका जो कमेंट रहता है, एडिशनल डेटा है उसको डालने के लिए शिफ्ट प्लस एफ टू, ठीक है, या इन कमेंट insert करने के लिए। वर्ड में कमेंट insert करने के लिए क्या shortcut की था मैं आपको बताया था, कमेंट सेक्शन में आप मेरे को बताइएगा, ठीक है। इससे पता चलता है कौन कितना वीडियो देख रहा है, सही से देख रहा है, ईमानदारी से देख रहा है, ठीक है। कंट्रोल के साथ और कुछ shortcut की हैं, जैसे कि कंट्रोल प्लस पेज अप जैसे ही हम लोग करते हैं, जैसे हम लोग यहाँ पे हैं, ठीक है, कंट्रोल के साथ जैसे ही हम लोग पेज अप करेंगे, हम लोग क्या कर सकते हैं पिछली वर्कशीट में जाने के लिए, जैसे ये वाला वर्कशीट है, कंट्रोल प्लस पेज अप करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, उससे पहली वाली वर्कशीट जो देख रहे हैं आप, ठीक है, अब सीट में देख पा रहे होंगे, ठीक है। कंट्रोल प्लस पेज डाउन करेंगे, sheet two, sheet three, sheet four, sheet five, इस टाइप से जंप करने के लिए हम लोग कंट्रोल प्लस पेज अप और control plus page down use करते हैं। जैसे ही पेज अप करेंगे उससे पहले वाले में जाएगा, ये control plus page up, control plus page up, control plus page up, control plus page up, और जैसे ही अगली सीट में जाने के लिए कंट्रोल प्लस पेज डाउन, ठीक है। इसको हम लोग माउस के थ्रू भी मैनुअली कर सकते हैं, लेकिन अगर आप shortcut की यूज़ कर रहे हैं, आपको माउस यूज़ नहीं करना है, तब आप नॉर्मली इस सीट से इस सीट में जाने के लिए सिंपली क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस पेज डाउन कर देंगे, वो दूसरे सीट पे पहुंच जाएगा, फिर से कंट्रोल प्लस पेज डाउन करेंगे, अगली सीट में पहुंच जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस पेज अप जो सीट नंबर वन है उसमें है, ठीक है। तो पिछली सीट में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल प्लस पेज अप करना पड़ेगा, और अगली सीट में जाने के लिए कंट्रोल प्लस पेज डाउन करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। इसके अलावा इसके अलावा जो चुने हुए वर्कशीट हैं उसको मिनिमाइज या मैक्सिमाइज किस प्रकार से किया जाता है। जैसे मान लो सीट वन है, इसको मेरे को क्या करना है, मिनिमाइज करना है या मैक्सिमाइज करना है। तो मिनिमाइज करने के लिए मैं क्या यूज़ करूंगा, एफ नाइन यूज़ करूंगा, वो क्या हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा। और कंट्रोल प्लस एफ टेन जैसे ही मैं यूज़ करता हूँ, कंट्रोल प्लस एफ टेन, तो वो क्या हो जाएगा, मैक्सिमाइज हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल प्लस एक्स एफ टेन में मिनिमाइज और मैक्सिमाइज, ठीक है। अब जैसे हमको जितना भी रो है या जो कॉलम है उनको सेलेक्ट करना है, जैसे मान के चलते हैं स्पेसिफिक इसमें जितने आपके कॉलम में है उसको सेलेक्ट करना है, तो मैं सिंपली कंट्रोल और स्पेस बार दबाता हूँ, वो पूरा क्या हो जाता है, कॉलम सेलेक्ट हो जाता है। और इस पर्टिकुलर रो को मेरे को सेलेक्ट करना है तो कंट्रोल शिफ्ट के साथ मैं स्पेस बार दबाता हूँ, ये पर्टिकुलर रो सेलेक्ट हो जाता है, ठीक है। देखिए हमारा गजेंद्र वाला जो ये रो है इक्कीसवां नंबर रो, इसको सेलेक्ट करने के लिए मैं सिंपली क्या करूंगा, शिफ्ट के साथ स्पेस बार दबाऊंगा, रो सेलेक्ट होगा। और अगर मैं कंट्रोल के साथ स्पेस बार दबाता हूं तो वो पर्टिकुलर कॉलम सेलेक्ट होता है, ठीक है। तो कॉलम सेलेक्ट करने के लिए एक पूरा कॉलम ऊपर से लेकर नीचे तक सेलेक्ट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पूरा कॉलम सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल के साथ स्पेस बार दबाएंगे और रो सेलेक्ट करने के लिए हम लोग शिफ्ट के साथ स्पेस बार दबाएंगे। तो सेलेक्ट रो और कॉलम। अब आपको सेलेक्ट ऑल करने का तीसरा shortcut की और एक बता रहा हूँ।
इसके लिए आपको कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस बार दबा देना है। ये भी क्या करता है, सेलेक्ट ऑल का ही काम करता है, क्योंकि कंट्रोल स्पेस बार में हम का हमारा क्या है, कंट्रोल स्पेस बार करेंगे कॉलम होगा और शिफ्ट स्पेस बार करेंगे रो होगा। तो कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस बार एक साथ दबाते हैं तो क्या हो जाता है, पूरा फाइल आपका सेलेक्ट हो जाता है। क्लियर है? अब जानते हैं कुछ ऐसे फंक्शन की जो शिफ्ट के साथ यूज किए जाते हैं। जैसे आपका शिफ्ट प्लस एफ टू मैं आपको बता चुका हूँ, शिफ्ट प्लस एफ टू में हम लोग क्या करते हैं, कमेंट insert करते हैं, ठीक है। इस कमेंट में ये किया जाता है, ऐसा हर चीज़ का डिटेल उसमें फिल कर सकते हैं। उसके अलावा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है शिफ्ट प्लस एफ थ्री, ठीक है। Shift plus F three insert function खोलने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब ये कैसे यूज़ होगा, तो देखिए मैं इसका एग्जांपल आपको समझा रहा हूँ। मान के चलते हैं ये वाला है, ठीक है, ये डेटा है। इस डेटा में हमको क्या करना है, इस डेटा को ऐड करना है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, शिफ्ट प्लस एफ थ्री जैसे ही प्रेस करता हूँ, यहाँ देखिए अलग-अलग फंक्शन आ रहे हैं। यहाँ पे जो फॉर्मूला आप लिखते हैं सम का, उसको नहीं करना है, सम बस कर देंगे। यहाँ क्या कर लेगा वो सेल का वैल्यू ले लेगा, ओके कर देंगे, पूरा ये जो है डेटा इसको जोड़ देगा, ठीक है। जोड़ के यहाँ पे, अब यहाँ पे मैं सिर्फ सिंपली क्या करता हूँ, शिफ्ट प्लस एफ थ्री दबाता हूँ, ठीक है। तो ये सम का जो फॉर्मूला है वो आ चुका है। अब इस फॉर्मूले को मेरे को हटाना है तो मैं क्या करूँगा, सिंपली यहाँ देखिए सम का जो फॉर्मूला है यहाँ आ गया, इसको मैं हटा देता हूँ। और फिर से यहाँ शिफ्ट प्लस एफ थ्री जैसी प्रेस करूँगा, यहाँ हम लोग एवरेज दे देते हैं, एवरेज का फॉर्मूला। तो यहाँ सेलेक्ट कर लिया वो अपने से रेंज और ओके करता हूँ, इसका जो एवरेज है वो आ गया। अब एवरेज का फॉर्मूला हमको पता नहीं है, लेकिन देखिए यहाँ एवरेज का फॉर्मूला यहाँ पे ये लिख दिया। तो ये काम आता है कि आपका shift plus F three most important है, याद रखिएगा। insert फंक्शन डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए कौन सा यूज किया जाता है, shift plus F three use किया जाता है। जो नया वर्कशीट है, ये वर्कबुक आप देख पा रहे होंगे, sheet one, sheet two, sheet three, sheet four, sheet five, यहाँ ऐड करेंगे तो ऐड होगा न्यू सीट, लेकिन उसके लिए शॉर्टकट की सिंपल क्या है, शिफ्ट के साथ एफ इलेवन जैसी प्रेस करते हैं, आप देख पा रहे होंगे सीट नंबर सिक्स यहाँ ऐड हो गया, ठीक है। एक बार फिर से शिफ्ट के साथ एफ इलेवन ट्वेल्व करते हैं, सीट नंबर सेवन ऐड हो गया। इस प्रकार से नया वर्कशीट जोड़ने के लिए, नया वर्कबुक जोड़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं, शिफ्ट प्लस एफ इलेवन यूज करते हैं, इसमें वर्कशीट जुड़ते जाता है, ठीक है। microsoft excel में कुछ और शॉर्टकट की मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, इसके बाद वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी होते जा रहा है तो हम लोग वीडियो यहीं क्लोज करेंगे। अगर लगता है कि इससे बाहर के और भी क्वेश्चन बन सकते हैं तो उसके लिए अलग से इसका पार्ट बना दूंगा। वैसे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखिए अगर हमको लगता है कि विंडोज़ में आपके excel में करंट डेट आपको यूज़ करना है, तो मैं आपको शॉर्टकट की पहले ही बताया था, कंट्रोल प्लस सेमीकॉलन, ठीक है, ये करंट डेट बताता है। और जैसे ही मेरे को इसमें करंट टाइम करना रहा तो control plus shift plus semicolon करूंगा, ये करंट टाइम, अभी का जो समय है आप यहाँ भी देख पा रहे होंगे, ठीक है। ये टाइम और ये डेट, ये दोनों क्या होते हैं एक साथ इसमें आ जाते हैं। कंट्रोल प्लस सेमीकॉलन हम लोग करते हैं तो डेट, और कंट्रोल शिफ्ट प्लस सेमीकॉलन तो करंट टाइम, ठीक है। ये अपडेट हो, हो सकता है, वो करंट डेट टाइम का है।
ठीक। इसमें अगर हम लोग चाहते हैं नई वर्कशीट insert करना तो उसके लिए अल्ट शिफ्ट और F1 हम लोग प्रेस करते हैं तो नई वर्कशीट तब भी insert हो जाती है। आप देख पा रहे होंगे सीट नंबर एट insert हो गया, ठीक है। और इस वर्कबुक को पूरा सेव करने के लिए alt plus shift plus F two जैसी दबाते हैं, ये save this file, control S की जगह alt shift plus F two भी दबाते हैं तो ये काम क्या करता है, सेव का काम करता है। हम लोगों ने क्या क्या जाना, सेव के लिए कंट्रोल एस और सेव के लिए control sorry alt plus shift plus F two, ठीक है। सेव एस के लिए एफ ट्वेल्व और सेव एस के लिए अपना एक नया हम लोगों ने जाना था क्या, अल्ट प्लस एफ टू, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग microsoft excel के shortcut की को जाने। आशा है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। बहुत लोगों का डाउट रहता है कि सर इसका पीडीएफ अवेलेबल नहीं होता, तो आप टेलीग्राम ग्रुप में इजीली जाकर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। हमारा टेलीग्राम का ग्रुप इस चैनल के नाम से ही है, ठीक है, अलग से कोई नाम नहीं है। Umang Tutorials करके आप सर्च कीजिएगा, आपको टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा टेलीग्राम में। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।